Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Apotheosis सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, जुजिलिन सुजिन को हरा देता है और वो बोल रहा होता है कि कितनी ज़्यादा शर्म की बात है, सू फैमिली किसी दूसरे इंसान को भेजो। तो एपिसोड नंबर 634 की स्टार्टिंग होती है। सू फैमिली का हेड सोच रहा होता है सुजिन हार गया, अब कौन है सू फैमिली में जो लड़ सकता है। सू कॉर्नर बोल रहा होता है कि मैं जाता हूँ। सू फैमिली का हेड उसे रोक लेता है और बोलता है कि नहीं, तुम जू के सामने कुछ नहीं कर सकते हो। सू फैमिली का हेड बोल रहा होता है कि मुझे ये डर है कि हमें तुम्हें बोलना पड़ेगा यंग मास्टर लुओ, प्लीज कॉर्नर को और सू फैमिली को एक बार फिर से हेल्प कर दो। लूजंग बोल रहा होता है कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं तुम्हारी जगह लड़ूंगा। लूजंग पहुंच जाता है उन फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म्स पे। जुलिन बोल रहा होता है कि तुम सू फैमिली से नहीं हो है ना, तुम दूसरों के मामले में क्यों पैर डाल रहे हो, अगर तुम समझदार हो तो सरेंडर कर दो और बेमतलब कि तुम ऐसे अपने आप को चोटें नहीं पहुंचाना चाहते हो। तो लूजंग बोल रहा होता है तुम्हारी एडवाइस के लिए शुक्रिया, पर मैं तब सरेंडर करूंगा तब मेरे को ज़रूरत होगी। जुलिन बोल रहा होता है कि पछताना मत बाद में तुम। वो लूजंग की तरफ अटैक करने के लिए आ रहा होता है। वो अपने स्नो ट्रैक स्ट्राइक को यूज़ करने लगा होता है। वो डायरेक्टली अपनी स्वॉर्ड लूजिंग की स्वॉर्ड से टकराता है और एक बहुत बड़ी एक्सप्लोजन होती है। लूजिंग को कुछ नहीं हो रहा होता। जुलिन सोच रहा होता है कि मैं इसे सप्रेस क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, ये तो एक इंच से मूव नहीं कर रहा है। लूजिंग नॉर्मली अपनी स्वॉर्ड को हटाता है और जुलिन उड़ जाता है और नीचे पानी में गिर जाता है जाके। लोग बोल रहे होते हैं क्या जिलिन हार गया, ये इंसान कौन है, एक ही मूव में हरा दिया। क्वानर बोल रहा होता है कि इसके लिए माफी चाहता हूँ मैं, जू फैमिली किसी और को भेजो। जू फैमिली का हेड सोच रहा होता है इस तरीके की स्ट्रेंथ हम किसे भेज सकते हैं नेक्स्ट। वो फिर हैरान होकर सोच रहा होता है कि प्रिंस यूवी क्यों आ रहा है। यूवी पहुंच जाता है स्टेज के ऊपर और बोल रहा होता है मैं फाइट करूंगा। लूजंग हमारा डेथ मैच पिछली बार मोइजियान की वजह से रुक गया था, चलो यहाँ पे उसे कंटिन्यू करते हैं। लूजंग बोलता है जू यूवी तो ये तुमने चीजें खराब की यहाँ पे। सू फैमिली का हेड बोल रहा होता है कि प्रिंस यूवी क्यों पार्टिसिपेट कर रहे हैं रिपल पेविलियन ग्रैंड गैदरिंग में, क्या जू फैमिली का असली टारगेट लूजेंग है। जू यावी बोल रहा होता है कि अगर मैं जू यावी चाहता हूँ किसी को मारना तो उसके पास कोई और चांस नहीं होता है। लूजंग सोच रहा होता है तो इसका मतलब अगर मैं यहाँ पे इसे खत्म नहीं करूंगा तो ये मुझे बार बार तंग करते रहेगा फ्यूचर में। अब तुमने मुझे चैलेंज किया डेथ मैच के लिए, मैंने कुछ नहीं किया। वो लूजंग के ऊपर अटैक कर लेता है पर लूजंग उसे काफी ज़्यादा आसानी से डोज कर लेता है। या भी बोल रहा होता है कि पहला मूव था तो मैंने तुम्हें डोज करने दिया। वो अपना नेक्स्ट अटैक करने लगा होता है। वो काफी ज़्यादा स्लैशेस लूजंग की तरफ कर रहा होता है। लूजंग भी अपने nine flash light splitting swordsmanship को यूज कर रहा होता है। उन दोनों के अटैक्स आपस में टकरा रहे होते हैं और खत्म हो रहे होते हैं। एक इंसान बोल रहा होता है कि कितना ज़्यादा फास्ट है ये, यंग मास्टर का तो अदर शो टोकन को ज़्यादा ही खतरनाक है। दूसरा बोल रहा होता है कि ये स्पीड है, ये थ्री स्पिरिट की एक स्पिरिट है जो कि स्पीड को काफ़ी ज़्यादा बढ़ाती है। यह भी सोच रहा होता है हैरान होके कि इसने मेरी क्विक स्वॉर्ड को ब्लॉक कर दिया, मैं ये करता हूँ। वो अपनी अब्जॉर्ब टेक्निक को यूज़ कर रहा होता है, उसकी जो स्वॉर्ड होती है वो रेड कलर की हो जाती है। लूजिंग उसने रोकने लगा होता है अपनी स्वॉर्ड से। या भी बोल रहा होता है कि अच्छा ब्लो करके दिखाओ। वो जो उसकी स्वॉर्ड होती है वो लूजिंग की स्वॉर्ड से टकराती है। लूजिंग सोच रहा होता है कि जो मेरे डिवाइन मैग्नेटन्स है वो जा रहे हैं, क्या इसकी स्वॉर्ड मेरी पावर को एब्जॉर्ब कर रही है? मैं डायरेक्टली इसकी स्वॉर्ड के साथ स्लैश नहीं कर सकता हूँ। लूजिंग पीछे हट के अपने ओरा को यूज कर रहा होता है। या भी बोल रहा होता है कि तुम भाग क्यों रहे हो, किस चीज़ का डर है तुम्हें? वो जल्दी से लूजिंग की तरफ जा रहा होता है। बाकी बोल रहे होते हैं कि ये बच्चा डिसएडवांटेज में है, वेल ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सू फैमिली आसानी से नहीं हरा सकती जू फैमिली को। एक इंसान बोल रहा होता है कि जो अब्जॉर्ब स्पिरिट है वो ओपोनेंट की डिवाइन मैग्नेटन पावर को अब्जॉर्ब कर सकती है, ये इनविंसिबल स्किल नहीं है। दूसरा बोल रहा होता है कि नहीं अब ऐसी बात नहीं है। लूजिंग सोच रहा होता है कि जो स्ट्रेंथ है मेरे हाथों में वो खत्म होती जा रही है। तभी याओ लूजिंग की गर्दन के पास अपनी स्वॉर्ड को ले आता है। तभी लूजिंग उसे नीचे झुक के डोज कर लेता है, पर याओ फिर काफी ज्यादा जोर से उसे पंच मारता है पेट में। लूजिंग पीछे स्टोन से जाके टकराता है। याओ भी हंस रहा होता है और बोलता है कि तुम कुछ ज्यादा कैपेबल नहीं थे सेवन माउंटेन मीटिंग में, अब क्या हो गया तुम्हें? लूजिंग अपनी बाजू को ऐसे ही हिला रहा होता है, सीधे खड़ा हो जाता है। वो बोलते हैं कि सिर्फ टू हंड्रेड। याओ भी बोलते हैं क्या टू हंड्रेड? लूजिंग बोल रहा होता है मैं सिर्फ टेस्ट किया था, मेरी डिवाइन मैग्नेटन रुक गई एब्जॉर्ब होना, जैसे तुमने टू हंड्रेड एब्जॉर्ब किया, मतलब तुम टू हंड्रेड से ज्यादा एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, ये तुम्हारी एब्जॉर्प्शन लिमिट है। या भी बोल रहा होता तो क्या हुआ, कितनी ज्यादा ताकत तुम्हारे पास बची हुई है। वो अपनी कुछ ब्लैक कलर की स्ट्रेंथ को यूज कर रहा होता है, लूजिंग की तरफ आ रहा होता है। वो सोच रहा होता है कि जो रिलीज स्पिरिट है वो थ्री हंड्रेड डिवाइन मैग्नेटन को रिलीज करेगी जो मेरी है, साथ में जो इसकी मैंने एब्जॉर्ब की है टोटल सिक्स हंड्रेड जाएगी। ये स्ट्राइक को ब्लॉक नहीं कर सकता है। लूजिंग अपने शेड स्टोन को यूज करता है, उसकी जो बाजू होती है वो ब्लैक हो रही होती है, साथ में वो स्ट्रेंथ गॉड टोटम की पावर को यूज कर रहा होता है। वो काफी ज्यादा जोर से अपनी स्वॉर्ड को यूज करता है और उसकी स्वॉर्ड और याओबी की स्वॉर्ड आपस में टकराती है। सारे प्लेटफॉर्म्स हिल रहे होते हैं, जो पानी होता है वो भी ऐसे हवा में पहुंच जाता है। या भी सोच रहा होता है कि इसकी जो पावर वो थाउजेंड के आसपास है, पॉसिबल कैसे है। बाकी लूजेंग को रोकने की कोशिश कर रहे होते हैं अपने मास्टर को बचाने के लिए, पर लूजेंग उसे उड़ा देता है अपनी स्वॉर्ड से। या भी ऐसे उड़ रहा होता है हवा में, जो उसके सर्वेंट्स होते हैं वो ऐसे ही उसे ढूंढ रहे होते हैं पानी में, मतलब क्योंकि वो पानी में गिर गया होता है। जू फैमिली का जो होता है पर्सन वो बोल रहा होता है प्रिंस याओवी हार गए। जो सर्वेंट्स होते हैं याओवी के, उन्होंने याओवी पकड़ा होता है। दूसरा बोल रहा होता है तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुमने यंग मास्टर याओवी को मार दिया, तुम्हें यहाँ पे मरना पड़ेगा। तो लूजन की तरफ अटैक करने लगा होता है अपने क्लो से। नंबर बोल रहा होता है कि ध्यान देना, ये वही इंसान है जो तुम्हारे ऊपर नजर रख रहे थे, ये क्योटिक सोर्स रेलम के हैं, मतलब अदर शोर के पार के। लूजंग बोलता है ठीक है मैं समझता हूँ। लूजंग ऐसे अपने स्लैशेस को यूज कर रहा होता है। वो जो इंसान होते हैं वो लूजंग के अटैक को खत्म कर रहे होते हैं। बाकी बोल रहे होते हैं कि इस बच्चे ने जू याओवी को खत्म कर दिया वास्टनेस माउंटेन के, ये मैच अभी खत्म नहीं हुआ है, अब तो नया इंसान आया जो कि याओवी से भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। वो इंसान अपने क्लोज से अटैक करने लगा होता है लूजंग की तरफ, पर लूजंग उसे डोज कर लेता है। बाकी बोल रहे होते हैं कि इंसान तो गुजार खतरनाक है, अगर उस बच्चे ने डोज नहीं किया होता तो वो तो खत्म हो जाता। लूजंग सोच रहा होता है इसकी फिजिकल बॉडी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है जू याओवी से, और उसके डिवाइन मैग्नेटन भी मेरे से ज्यादा ग्रेट है। अगर मैं हेड ऑन हेड फाइट करूंगा इसके साथ तो जीतने के चांसेस बहुत कम है, मैं कैसे बच पाऊंगा यहाँ पे। नंबर बोल रहा होता है कि चाहे जितने मर्जी स्ट्रॉन्ग कोई क्यों ना हो, कोई ना कोई गलती वो करता ही है, तो मैं बस ध्यान से देखना है कि वो गलती कहाँ पे करता है। Luo Zhang सोच रहा होता है कि हाँ कोई ना कोई वीकनेस तो मुझे मिलेगी। Luo Zhang ट्रू विजन को यूज करता है और उसे एक कट दिखाई देता है उस इंसान की बॉडी के आसपास, उसे वो एक तरीके से उसकी वीकनेस मिल जाती है। Luo Zhang फिर स्वॉर्ड टेक्सचर टेक्निक को यूज करके आगे की तरफ जा रहा होता है। वो अपनी स्वॉर्ड को उस इंसान की गर्दन के पास ही ले आता है। वो इंसान हैरान होकर बोल रहा होता है कि ये बच्चा डोज नहीं कर रहा, और उसने Luo Zhang के हाथ को पकड़ लिया होता है। वो सोच रहा होता है कि ये इंसान स्ट्रेट मेरे वीक पॉइंट की तरफ आ रहा है अटैक करने के लिए, यही अकेला पार्ट बचा हुआ है जो क्योटिक सोर्स रीइंफोर्समेंट से नहीं गुजरा हुआ है। क्या इसने नोटिस कर लिया? पर चलो कर भी लिया होगा तो भी क्या ही है, मेरी जो डार्क डिमोनिक डेथ एनर्जी है वो इसके हाथ को मेल्ट कर सकती है। Luo Zhang के हाथ को कुछ नहीं हो रहा होता, सिर्फ उसकी जो बाजू होती है उसका कपड़ा फटता है और उसका ब्लैक हैंड दिखाई देता है। मतलब Luo Zhang एक तरीके से शेड स्टोन को यूज कर रहा होता है। वो सोच रहा होता है कि इसका हाथ ब्लैक क्यों हो रहा है, क्या ये मेरी डेथ एनर्जी की वजह से हो रहा है? नहीं, ये तो अलग सी चीज है, ये मेरी डेथ एनर्जी से बच पा रहा है। Luo Zhang फिर अपने हाथ को छुड़ाता है और अपनी स्वॉर्ड टेक्सचर टेक्निक को यूज करता है और उस इंसान को कट कर देता है दो हिस्सों में, उसका सर और शरीर अलग हो जाता है। बाकी बोल रहे होते वाह इसने इसे दो हिस्सों में काट दिया, वो भी एक ही स्वॉर्ड अटैक से। दूसरा सर्वेंट होता है वो काफी ज्यादा हैरान हो जाता है। Luo Zhang बोल रहा होता है कि अगर तुम मरना नहीं चाहते इस, इसकी तरह तो यहाँ से दफा हो जाओ। वो सर्वेंट सोच रहा होता है कि अगर हैजहन भी इसे हरा नहीं पाया तो मैं मरूंगा इसके हाथों, ये ज्यादा अच्छा होगा अगर मैं दोबारा वासनस माउंटेन में चला जाऊं और इसे रिपोर्ट करूँ तो। वो चले जाते हैं। Luo Zhang पीछे की तरफ देखता है और जू फैमिली के इंसान को बोलता है क्या जू फैमिली अभी भी किसी के साथ फाइट करना चाहती है? इंसान मना कर देता है। Luo Zhang बोलता है कि सभी जो जू याओवी और बाकियों की मौत हुई है मेरे हाथों, वो मेरा काम है। अगर किसी की हिम्मत है सू फैमिली से लड़ने की तो वो भी मारे जाएंगे मेरे हाथों। वो जो सू फैमिली का इंसान होता है, जू फैमिली का, वो सोच रहा होता है कि प्रिंस याओवी खत्म हो गए, अब मैं एक्सप्लेन कैसे करूंगा इस सिचुएशन को। Luo Zhang वापस आ जाता है। कॉर्नर बोल रहा होता है कि वेल ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं मेरे ग्रेट लीडर से। Luo Zhang बोल रहा होता है कि मैं तुम्हारा लीडर नहीं हूँ, मेरे को तुम सिर्फ Luo Zhang ही बोलो। कॉर्नर बोल रहा होता है नहीं नहीं नहीं, तुम हमेशा मेरे लीडर ही रहोगे। सू फैमिली का हेड बोल रहा होता है शुक्रिया यंग मास्टर लुओ तुम्हारी हेल्प के लिए, पर तुमने ये सब कुछ अपने सर के ऊपर क्यों ले लिया? Luo Zhang बोल रहा होता है कि याओवी मेरे पीछे था स्टार्टिंग से ही, इससे तुम्हारा कुछ लेना देना ही नहीं था, चलो कॉम्पिटिशन को हम स्टार्ट ही रखते हैं। वो इंसान बोल रहा होता है जू फैमिली का कि कोई और फैमिली फाइट करना चाहती है सू फैमिली से, कोई भी नहीं आता है, तो वो लास्ट में अनाउंस कर देते हैं कि मैं डिक्लेयर करता हूँ इस साल का जो विनर है रिपल पेविलियन ग्रैंड गैदरिंग का वो सू फैमिली है। हमें क्लियर लेक यानजाओ सिटी का सीन दिखाई देता है। जो सर्वेंट होती है Luo Zhang की, वो बोल रही होती है कि मुझे बाहर जाने दो। वो उड़ने की कोशिश कर रही होती है तब वो एक बैरियर से टकराती है और नीचे गिर जाती है थंडर की वजह से। हमें यान फैमिली की सेकंड मैडम दिखाई देती है, वो बोल रही होती है कि यान जायोजिन जो बैरियर है वो पर्सनली जाओ फैमिली ने सेट किया है। तुम ब्रेक थ्रू करके यहाँ से बाहर नहीं निकल सकते हो, अपनी एनर्जी वेस्ट करना बंद करो। जाजिन बोल रही होती है कि मैंने इतने ज़्यादा डिवाइन क्रिस्टल्स कमाए थे फैमिली के लिए और तुम अभी भी मुझे बेचना चाहते हो क्यों? जो सेकंड मैडम होती है वो बोल रही होती है कि जो यान फैमिली है वो दोबारा राइज करना चाहती है। जो छोटे मोटे रिसोर्सेज तुमने इकट्ठा किए हैं वो काफ़ी नहीं है, तुम्हें तुम्हारी शादी जाओ फैमिली में कराने से हम ज़्यादा फ़ायदे में रहेंगे, तो तुम्हें बस एफर्ट्स मारना बंद करना है। तभी हमें थर्ड यंग मास्टर दिखाई देता है जाओ फैमिली का, वो बोल रहा होता है क्या तुम रेडी हो? सेकंड मैडम बोलती है कि थर्ड यंग मास्टर तुम फाइनली यहाँ पे आ गए हो, जाजिन तुम्हारा इंतजार कर रही थी काफी लंबे टाइम से। थर्ड यंग मास्टर सोच रहा होता है कि इसका फेस और फिगर तो कितना ज़्यादा अच्छा है, जिससे मैंने मतलब जितना इमेजिन किया था उससे भी ज़्यादा, मेरे को इसे अपना बनाने पड़ेगा किसी भी कीमत पे। वो बोल रहा होता है मिस जाओजिन मैं काफ़ी सालों से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था, आज मुझे ये मौका मिलेगा अपनी ज़िंदगी इंजॉय करने का। जाजिन बोल रही होती है कि मैं तुम्हारी वाइफ नहीं बनूंगी, मतलब एक तरीके से वाइफ भी नहीं जो वो होती हैं एक्स्ट्रा वाइफ, जो मेरे यंग मास्टर हैं तुम उनको ऑफेंड नहीं कर सकते हो, मुझे जाने दो, इससे तुम जिंदा रहोगे। थर्ड यंग मास्टर बोल रहा होता है कि एक छोटा मोटा डिसिपल वन है स्काई पैलेस का, क्या की है इतनी हिम्मत मेरी जाओ फैमिली से लड़ने की। वो अपने सर्वेंट्स को ऑर्डर दे देता है कि जाओ और इसे बांध दो। वो आ रहे होते हैं जाओजिन को पकड़ने के लिए, जाओजिन एक को चांटा मार देती है और वो पीछे जाके टकराता है। थर्ड यंग मास्टर भी काफी ज़्यादा हैरान होता है। जाओजिन सोच रही होती है कि मेरे हाथ में इतनी ज़्यादा ताकत आई कहाँ से, कैसे पॉसिबल है। बाकी सर्वेंट्स भी अटैक करने के लिए आ रहे होते हैं, तभी जाओजिन अपने हैंड से उन सभी को मार देती है। थर्ड यंग मास्टर बोल रहा होता है, मतलब जो मैडम होती है सेकंड, वो बोल रही होती है कि जाओजिन इतनी ज़्यादा ताकतवर कैसे बन गई। जाओ फैमिली का थर्ड यंग मास्टर बोल रहा होता है कि कोई हमें तंग कर रहा है, कौन है, आ जाओ। तभी Luo Zheng वहाँ पहुंच जाता है अपनी इस फोर्थ स्लैश से, वो उस बैरियर को खत्म कर देता है और जाओजिन के सामने पहुंच जाता है। जाओजिन बोल रही होती है कि यंग मास्टर जैसे मैं यहाँ पे आई, जो सेकंड मैडम थी उन्होंने मेरे को इम्प्रिजन कर दिया, ये मेरे को फोर्स कर रही है एक तरीके से थर्ड यंग मास्टर के साथ शादी करने के लिए। Luo Zheng बोल रहा होता है मुझे पता था कुछ ना कुछ गलत चल रहा है, चिंता मत करो मैं तुम्हें यहाँ से बाहर ले जाऊंगा। जो थर्ड यंग मास्टर होता है वो बोल रहा होता है तो अच्छा तुम हो वो। Luo Zheng जल्दी से उसके पास जाके उसे काफी ज्यादा जोर से पंच मारता है, वो पीछे दीवार से जा-, जाके टकराता है और उसके मुंह से खून निकलने लग पड़ता है। Luo Zheng बोल रहा होता है मुझे माफ कर दो पर टाइम नहीं है कोई भी इंट्रोडक्शन करने का। वो मैडम के पास जाके बोल रहा होता है कि मैं जाओजिन को अपने साथ लेके जा रहा हूँ, क्या तुम्हें कोई प्रॉब्लम है? मैडम बोल देती है नहीं नहीं नहीं, मुझे यंग मास्टर जाओ फोर्स कर रहे थे। Luo Zheng बोल देता है चलो चलते हैं। जाओजिन शुक्रिया बोल रही होती है Luo Zheng को एक तरीके से। सो गाइस ये एपिसोड इतना था, अब नेक्स्ट लाता हूँ मैं कुछ दिनों में, तब तक के लिए मिलते हैं आपसे, बाय।